दोस्तों आइए इस वीडियो में हम देखते हैं कि हम अपने YouTube channel का handle kaise बनाते हैं और हम ये भी जानेंगे YouTube channel handle है क्या। पहले तो हम ये बेसिकली जानेंगे, उसके बाद से हम अपने YouTube channel का handle क्रिएट करेंगे। और एक प्रो टिप मैं आपको लास्ट में दूंगा कि कैसे अगर आपके चैनल पे 100 सब्सक्राइबर नहीं है, यानी अगर आपने अपने अभी तक अपना कस्टम यूआरएल नहीं बनाया है, जिनका जिनका कस्टम यूआरएल बना हुआ है उनको मेल आ गया है। ठीक है दोस्तों, मुझे भी मेल आ गया है, आप देख रहे हैं। तो मैंने उस मेल से चूज handle पर क्लिक करके देखा तो ऑटोमेटिकली जिसका भी कस्टम यूआरएल मैंने देखा, जितने भी लोगों का कस्टम यूआरएल पहले से था उनको ऑटोमेटिकली जो कस्टम यूआरएल था वही उनका handle हो गया। तो मैं इस वीडियो के लास्ट में बताऊंगा कैसे अगर आपके चैनल पर 100 सब्सक्राइबर अभी तक कंप्लीट नहीं हुए हैं, यानी कस्टम यूआरएल अगर आपने अभी तक नहीं बनाया है तो भी आप कैसे अपने YouTube channel का एक handle बना सकते हैं। मैं हूं सलमान और आप देख रहे हैं Macro Technology चैनल। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं यूट्यूब का ये जो अपडेट आया है handle है क्या। ठीक है, तो handle जिस तरह यूजर नेम हम इंस्टाग्राम पे रखते हैं या कहीं पर भी यूजर नेम होता है, यूजर नेम एक unique होता है। ठीक है, एट द रेट उसके बाद से यूजर नेम ये unique होता है पूरे वर्ल्ड में, उस प्लेटफॉर्म पे वो सिर्फ आपका ही रहेगा। तो उसी बेसिस पे YouTube का भी एक handle आया जिसे हम कहीं पर भी इसे मेंशन कर सकते हैं। आपको कमेंट में भी कोई मेंशन कर सकता है, इसे शॉर्ट्स में मेंशन कर सकते हैं, कोलैब कर रहे हैं किसी के साथ तो भी मेंशन कर सकते हैं। जैसे मेरा Macro Technology है मेरा handle, तो मैं कोई भी मुझे at the rate Macro Technology लिख के कहीं पर भी मेंशन कर सकता है, यानी कि कमेंट में शॉर्ट्स में कोई लिख देगा अगर सर्च बार पे तो डायरेक्टली मेरा ही चैनल ओपन होगा। ठीक है, एट द रेट अगर Macro Technology कोई लिखता है तो मेरा ही चैनल ओपन होगा। अगर इसी तरह एट द रेट अगर आपका कोई चैनल है, जैसे मान लीजिए ए बी सी डी, तो at the rate A B C D कोई लिख रहा है सर्च बार पे तो डायरेक्ट आप ही का चैनल ओपन होगा। तो handle एक unique एड्रेस है आपका, कोई भी इससे मेंशन कर सकता है आपको, कहीं पर भी शॉर्ट्स में, वीडियोस में, डिस्क्रिप्शन में, हर जगह आपको मेंशन कर सकता है कोई भी। ठीक है, बिल्कुल यूजर नेम की तरह है। पूरे वर्ल्ड में पूरे, पूरे यूट्यूब पर आपका जो handle है वो unique होगा। जैसे मेरा handle है at the rate Macro Technology, अगर आप चूज करेंगे ये handle तो आपको बिल्कुल भी नहीं मिलेगा, क्योंकि ये handle मुझे ऑलरेडी मिल चुका है। सबसे बड़ी बात, जिनका भी कस्टम यूआरएल बना हुआ था, यानी जिनके भी चैनल पर 100 सब्सक्राइबर कंप्लीट हो चुके हैं, उन्होंने कस्टम यूआरएल बना लिया होगा, तो जिनका भी कस्टम यूआरएल बना हुआ था उन्हें कल मेल आया है, पूरे इंडिया में सभी के चैनल पर मेल आया है, जिनका भी कस्टम यूआरएल था उनको ऑटोमेटिकली वो असाइन कर दिया गया है, वही जो उनका कस्टम यूआरएल था वही उनका handle हो चुका है। एक और ये उनका चैनल का एक दूसरा अल्टरनेट एक लिंक हो चुका है चैनल का, मतलब पहले था youtube dot com slash C slash जो भी आप कस्टम यूआरएल लिखते थे, अब आएगा youtube dot com slash at the rate उसके बाद से आपका handle. तो ये दोनों ही लिंक काम करेगा। पहले वाला भी लिंक अगर आपने कहीं डाला हुआ है, डिस्क्रिप्शन में डाला हुआ है, कहीं शेयर किया है, तो वहाँ पर भी लोग क्लिक करेंगे तो आपका चैनल पर आएंगे, और अब ये handle भी जहाँ पर क्लिक करेंगे तो आप ही के चैनल पर आएंगे। ठीक है, तो आप समझ चुके हैं handle क्या है, और handle बिल्कुल unique है। तो अगर आपका चैनल मान लीजिए कुछ है ए बी सी डी और किसी ने और ले लिया तो गड़बड़ हो जाएगी। तो जितना जल्दी हम handle ले लें उतना सही है। अगर आपका मतलब कस्टम यूआरएल है तो कोई टेंशन की ज़रूरत है ही नहीं, आपको handle मिल ही चुका होगा। अगर नहीं मिला है तो हम क्या करेंगे, तो उसके लिए लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है youtube.com/handle। तो अगर उस लिंक पर आप जैसे क्लिक करते हैं तो ऐसा कुछ आता है, ठीक है, कि मतलब रोलिंग आउट सून। तो इसका मतलब ये है कि अभी आपको असाइन नहीं किया गया है handle, अब कुछ दिनों बाद वो ऑटोमेटिकली आप वहाँ से handle बना सकते हैं। अभी उन्हीं लोगों को handle दिया जा रहा है जिन्होंने कस्टम यूआरएल बनाया है और वही अपना handle चेंज भी कर सकते हैं। मैंने दिखाया है ये चेंज का भी ऑप्शन, चेंज handle का ऑप्शन आ रहा है, वहाँ पर जैसे क्लिक करेंगे तो हम वहाँ से अपना handle चेंज भी कर सकते हैं। लेकिन जिनके कस्टम यूआरएल बने हुए हैं उन्हीं को वो असाइन हुआ है और वही अपने handle को चेंज भी कर सकते हैं। लेकिन अगर आप वीडियो कुछ दिनों बाद देख रहे हैं तो ज़रूर लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया है डायरेक्ट handle क्रिएट करने का, वहाँ पर क्लिक कीजिए और देखिए अभी तक ये अपडेट आया है कि नहीं यूट्यूब। अगर अपडेट आ चुका है तो तुरंत आप handle वहाँ से क्रिएट कर सकते हैं। आई होप कि वीडियो आपको पसंद आया होगा, पसंद आया तो लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।